Hey guys welcome back to my channel आज मैं आपके साथ एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे बात करूँगी। मेरा आज का टॉपिक है which type of milk is best for us यहाँ पे दो टाइप के मिल्क हैं जो मैं इस वीडियो में कवर करूँगी। पहला डेयरी मिल्क दूसरा है प्लांट बेस्ड मिल्क अब जो डेयरी मिल्क है, इसमें से cow milk goat milk buffalo milk आ जाता है। दूसरी तरफ़ प्लांट बेस्ड मिल्क में आ जाता है आमंड ओट्स एंड सोयाबीन जो कि मोस्ट कॉमनली कंज्यूम किए जाते हैं। अब इन दोनों में डिफरेंस क्या है और इन सब में से बेस्ट मिल्क हमारे लिए कौन सा है, ये मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊँगी। तो आप मेरी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो सबसे पहले जो डेयरी मिल्क होता है, जिसमें काउ मिल्क, गोट मिल्क या बफेलो मिल्क होता है, वो तो नेचुरली हमें एनिमल्स से मिल जाता है, जिसमें ऑलरेडी सारे मिनरल्स वगैरह, वाइटामिन्स वगैरह होते हैं। दूसरी तरफ़ प्लांट बेस्ड मिल्क में क्या होता है, उन्हें पहले जो सोक किया जाता है, उसे जो है अच्छे से ड्रेन किया जाता है, रिंस किया जाता है, उसे फिर अच्छे से पीस कर जो है उसका पेस्ट बनाया जाता है और फिर उससे मिल्क बनाया जाता है। अगर आप उसे पाउडर फॉर्म में लेंगे तो उसे सुखा के उसे अच्छे से उसे फ्लावर की फॉर्म में कन्वर्ट करके बेचा जाता है मार्केट में। और ये जो प्लांट बेस्ड मिल्क होते हैं, इनमें जो है विटामिन्स, मिनरल्स, न्यूट्रिएंट्स को फोर्टिफाइड किया जाता है। मतलब एडिशनली ये जो न्यूट्रिएंट्स हैं, विटामिन्स हैं, वो डाले जाते हैं, जिससे एट द एंड जो काउ मिल्क है या फिर जो प्लांट बेस्ड मिल्क है, दोनों की जो क्वालिटी है, जो न्यूट्रिएंट्स हैं, जो विटामिन्स हैं, वो एट द एंड सेम हो जाते हैं। मतलब एट द एंड जो आपके पास मार्केट में जो वो प्रोडक्ट आता है, प्लांट बेस्ड प्रोडक्ट, उसमें भी उतनी ही क्वालिटी ऑफ न्यूट्रिएंट्स, विटामिन्स होते हैं जितने कि आपको काउ मिल्क में मिलेंगे। तो सवाल ये उठता है कि अगर एट द एंड दोनों प्रोडक्ट्स की क्वालिटी सेम हो जाती है तो उसमें से बेस्ट कैसे चूज़ करेंगे? हमें कैसे पता लगेगा कि इन दोनों में से हमारे लिए बेस्ट कौन सा है? एक एग्जाम्पल लेते हैं। एक ग्लास काउ मिल्क में जो है आठ ग्राम प्रोटीन होता है, बारह ग्राम उसमें कार्ब्स होते हैं, दो से आठ ग्राम उसमें फैट होता है। अब फैट डिपेंड करता है कि आप किस टाइप का मिल्क कंज्यूम कर रहे हैं, वो स्किम्ड मिल्क है, वो लो फैट मिल्क है या फिर वो होल मिल्क है। और ये जो एक ग्लास मिल्क है, ये मेरी प्रोटीन की नीड को सिर्फ फिफ्टीन परसेंट जो है वो कवर करता है। मतलब कि अगर मैं एज एन एडल्ट 75 के जी की हूँ तो मुझे रोज़ 60 ग्राम्स, six zero, sixty grams protein की ज़रूरत पड़ती है और एक ग्लास काउ मिल्क उस 60 ग्राम का सिर्फ 15% ही मुझे देगा।
और जितने भी प्लांट बेस्ड मिल्क हैं, उनमें लेस कार्ब्स होते हैं as compare to dairy milk. मतलब कि अगर आप अपनी डाइट में कम कार्ब्स लेना चाहते हैं तो आप प्लांट बेस्ड मिल्क पे भी जा सकते हैं। और ये जो प्लांट बेस्ड मिल्क होता है, इसमें गुड फैट ज़्यादा होता है और बैड फैट कम होता है। इसीलिए ये डिपेंड करता है कि आपकी बॉडी की नीड्स क्या हैं, आपकी जो लाइफस्टाइल है उसमें आपकी नीड्स क्या हैं, उस हिसाब से आप अपने मिल्क को चूज़ कर सकते हैं। लो कार्ब्स डाइट पे हैं या आपको कम फैट का कंटेंट चाहिए तो आप प्लांट बेस्ड पे जा सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा प्रोटीन इनटेक करना है तो आप काउ मिल्क पे जा सकते हैं। और उसके साथ साथ जो विटामिन डी एंड कैल्शियम है वो सबसे ज़्यादा काउ मिल्क में पाया जाता है। जो प्लांट बेस्ड मिल्क होते हैं वो नेचुरली ये विटामिन एंड कैल्शियम प्रोड्यूस नहीं करते। तो अगर हम ध्यान से देखें तो जो आमंड मिल्क या फिर ओट्स मिल्क है उसमें प्रोटीन का कंटेंट कम होता है। जो आमंड मिल्क है उसमें न्यूट्रिएंट्स सबसे कम होते हैं। जो ओट्स हैं उसमें एक फाइबर पाया जाता है जिसे हम बीटा ग्लूकन के नाम से जानते हैं। ये एक गुड फाइबर है जो कि सबसे ज़्यादा ओट्स मिल्क में पाया जाता है। और अगर हम प्रोटीन की बात करें तो जितना काउ मिल्क में प्रोटीन होता है उतना ही सोया मिल्क में प्रोटीन होता है। और उसके साथ साथ जो सोया मिल्क है उसमें पोटेशियम का कंटेंट भी बहुत ज़्यादा होता है, काउ मिल्क से भी ज़्यादा। तो ओवरऑल अगर हम प्रोटीन की बात करें तो काउ मिल्क की जगह पे आप जो है सोया मिल्क को भी कंज्यूम कर सकते हैं। अगर आप प्लांट बेस्ड पे जाना चाहते हैं, प्रोटीन दोनों में इक्वल होता है। और अगर विटामिन डी एंड कैल्शियम की बात करें तो वो काउ मिल्क में ज़्यादा होता है। बट आजकल जैसे कि मैंने आपको बताया फोर्टिफाइड होते हैं, ये जो प्लांट बेस्ड मिल्क होते हैं इनमें ये विटामिन एंड मिनरल्स फोर्टिफाइड करके डाल दिए जाते हैं। और अगर हम बात करें कि इंडिविजुअल के सर्कमस्टेंसेस क्या हैं, तो अगर आप लैक्टोस इंटॉलरेंट हैं, आप काउ मिल्क या बफेलो मिल्क, गोट मिल्क नहीं पी सकते, तो आपको अल्टीमेटली प्लांट बेस्ड मिल्क पे जाना पड़ेगा। तो आप उसमें से आमंड, ओट्स, सोया मिल्क कोई भी ले सकते हैं। अगर आपको नट्स से एलर्जी है तो आप आलमंड मिल्क नहीं पी सकते उसके साथ। और अगर आप वीगन हैं तो आप डेयरी मिल्क की जगह पे प्लांट बेस्ड मिल्क को कंज्यूम कर सकते हैं। ये हमारे सर्कमस्टेंसेस होते हैं जिस पे हम कौन सा मिल्क कंज्यूम करें, कौन सा हमारे लिए बेस्ट है, वो भी डिपेंड करता है। और ये जितने भी मिल्क, जितनी भी टाइप्स मैं आपको बता रही हूँ, ये हमारी बैलेंस डाइट के लिए सारे ही बेस्ट माने जाते हैं। ऐसा नहीं है कि अगर आप काउ मिल्क नहीं पियेंगे, आप प्लांट बेस्ड मिल्क ही पियेंगे तो वो आपकी बैलेंस डाइट जो है वो नहीं रहेगी, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप कोई भी मिल्क ले सकते हैं, वो हमारी बैलेंस डाइट के लिए सारे ही अच्छे माने जाते हैं।
बट अब यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो मिल्क हमारे लिए सबसे अच्छा है जो हमें सारे न्यूट्रिएंट्स दे, बट वो मिल्क भी हमारे लिए सबसे अच्छा होना चाहिए जो हमारी मदर नेचर के लिए अच्छा है। वो मिल्क हमें कंज्यूम करना चाहिए, वही हमारे लिए बेस्ट होना चाहिए जिससे हमें भी फ़ायदा हो और हमारी मदर नेचर को भी, क्योंकि हमें हमारी मदर नेचर को प्रोटेक्ट करना बहुत ज़रूरी है हमारे सर्वाइवल के लिए, हमारी ग्रोथ के लिए। तो यहाँ पे अब मैं आपको बताऊंगी कि कौन सा जो मिल्क है इनमें से वो हमारे लिए और, और हमारी मदर नेचर के लिए बेस्ट है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे काउ मिल्क की। काउ मिल्क के लिए जो लैंड है वो काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होता है, बहुत सारी डिफॉरेस्टेशन होती है और उसके साथ साथ लैंड डिस्ट्रक्शन बहुत होता है, हैबिटाट डिस्ट्रक्शन बहुत होता है, क्योंकि बहुत सारे केसेस में जो लैंड है वो काउस के रहने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है और बहुत सारा लैंड उनके लिए जो क्रॉप्स उगाते हैं उनके खाने के लिए उसे भी इस्तेमाल किया जाता है। तो काउस के लिए या काउ मिल्क के लिए सबसे ज़्यादा लैंड का इस्तेमाल किया जाता है बहुत सारे पर्पसेस के लिए। दूसरी जगह पे अगर हम ओट्स या सोयाबीन की फार्मिंग की बात करें तो इनमें जो लैंड है वो बहुत कम यूज़ होता है, बट ये जो डेयरी मिल्क है इसके लिए लैंड का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जाता है। और अगर हम आमंड की बात करें, बादाम है, बादाम के पेड़ उगाए जाते हैं, तो इसमें भी जितना हमें जो काउ मिल्क है इसके लिए जो लैंड यूज़ किया जाता है उतना ही लैंड ये जो आमंड्स हैं इन्हें उगाने के लिए यूज़ किया जाता है। मतलब काउस के लिए और आमंड्स के लिए लैंड बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है और सोयाबीन या ओट्स की फार्मिंग के लिए लैंड बहुत ही कम इस्तेमाल किया जाता है। अब इस स्टेप में सेकंड चीज़ आती है वाटर। वाटर का इस्तेमाल किया जाता है, विदाउट वाटर हम किसी भी चीज़ की फार्मिंग नहीं कर सकते। अब काउस को पानी देने के लिए, उन्हें नहलाने के लिए और उनके क्रॉप्स को पानी देने के लिए पानी सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। दूसरी तरफ सेम जो आमंड है उनकी खेती के लिए सालों साल उन पेड़ों को पानी दिया जाता है। अगर वो पानी कम देंगे तो पेड़ सूख के जो है पूरी तरह से डेड हो सकते हैं, तो उसमें भी लगातार पानी की यूसेज की जाती है ताकि जो आमंड्स हैं वो ग्रो हो सकें। दूसरी तरफ जो ओट्स हैं या सोयाबीन की फार्मिंग है इनमें इतना वाटर का इस्तेमाल नहीं होता। डेयरी मिल्क है, इसमें सबसे ज़्यादा पानी का इस्तेमाल होता है, मतलब एक ग्लास दूध के पीछे 120 लीटर पानी लगता है। दूसरी तरफ जो आमंड है उसके लिए एक ग्लास आमंड मिल्क के पीछे 70 लीटर पानी का इस्तेमाल किया जाता है। और दूसरी तरफ़ वन ग्लास ओट मिल्क या वन ग्लास सोया मिल्क के पीछे पाँच से दस लीटर ही पानी का इस्तेमाल किया जाता है। मतलब आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने जो कंपैरिजन किया है, काउ मिल्क एक ग्लास काउ मिल्क के पीछे 120 लीटर्स पानी, एक ग्लास आमंड मिल्क के पीछे 70 लीटर्स पानी और एक ग्लास ओट्स या सोयाबीन मिल्क के पीछे फाइव टू टेन लीटर्स पानी। मतलब आप यहाँ पे देख सकते हैं लैंड और पानी दोनों का इस्तेमाल कितना ज़्यादा डिफरेंस लेके आता है इनके पीछे। क्रॉप्स को ग्रो करने के लिए या फिर ये जो काउ मिल्क है या डेयरी मिल्क है, इनके पीछे जो है कुछ गैसेस भी हैं जो कि हमारे एनवायरनमेंट को पल्यूट करती हैं। अब क्रॉप्स को उगाने के लिए जो काउस हैं उनके क्रॉप्स को उगाने के लिए ट्रैक्टर्स का इस्तेमाल किया जाता है। तो बहुत सारी ऐसी मशीनरीज भी यूज़ की जाती हैं। हमारे नॉर्थ साइड पे तो लैंड को जलाया जाता है, जिसे हम पराली भी जलाना कहते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं ये बहुत ज़्यादा जो है गैसेस प्रोड्यूस करती हैं हमारे एनवायरनमेंट में, जो हमारे एनवायरनमेंट को पल्यूट करती है। उसके अलावा जो काउस होती हैं वो जब जैसे चारा हम उन्हें देते हैं, वो खाती हैं, तो वो जो बर्प करती हैं या फाट करती हैं तो उससे एक मीथेन नाम की गैस निकलती है, जो कि ऑब्वियसली हमारे जो एनवायरनमेंट है उसको पॉल्यूट करती है। तो एट द एंड कंक्लूजन ये निकलता है कि चाहे काउ मिल्क हमें सारे न्यूट्रिएंट्स देता है या हमें उससे सारे मिनरल्स विटामिन्स मिलते हैं हमारे लिए, चाहे वो बेस्ट है या उसमें सबसे ज़्यादा कैल्शियम है, सबसे ज़्यादा विटामिन डी है, बट सबसे ज़्यादा जो पानी, लैंड और गैस एनवायरनमेंट जो पल्यूट करता है वो काउ मिल्क या डेयरी मिल्क की वजह से होता है। तो हमें सेल्फिश नहीं होना है, हमें सिर्फ अपने बारे में नहीं सोचना है, हमें हमारी मदर नेचर के बारे में भी सोचना है। अगर हम हमारी मदर नेचर को प्रोटेक्ट करेंगे तो उस मदर नेचर से हमें मिलने वाले सारे रिसोर्सेज अच्छे से मिलते रहेंगे। अगर हम उसकी डिस्ट्रक्शन करेंगे तो हमें जो नेचुरल रिसोर्सेज है वो नहीं मिलेंगे, जिसकी वजह से ह्यूमन सर्वाइवल बहुत मुश्किल हो जाती है। तो अगर in terms of mother nature and humans या सबके लिए जो मिल्क बेस्ट है वो है ओट्स या soya milk, no almond milk, no dairy milk. तो हमें सिर्फ इस वे से सोचना है कि हमारे लिए कौन से टाइप का जो मिल्क है वो बेस्ट है। तो वो मैंने आपको बता दिया। हर एक पर्सपेक्टिव को लेके, हर एक सिचुएशन सर्कमस्टेंस को लेके हमारे लिए ओट्स या फिर सोयाबीन का जो मिल्क है वो सबसे अच्छा माना जाता है, जो कि ये प्लांट बेस्ड मिल्क है।
और आजकल मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, मार्केट में जितने भी प्लांट बेस्ड मिल्क आते हैं या ये जो डेयरी मिल्क आते हैं, सबकी क्वालिटी इक्वल हो जाती है, क्योंकि प्लांट बेस्ड में सारे मिनरल्स, न्यूट्रिएंट्स, विटामिन्स को फोर्टिफाइड करके डाल दिया जाता है। तो अगर आप एनिमल्स से मिल्क नहीं लेते, आप प्लांट बेस्ड मिल्क लेना चाहते हैं, तो भी आपकी बॉडी को वो सारे न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे, कोई भी आपको डेफिशिएंसी नहीं होगी। तो आई होप आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी, ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। और अगर आप कोई भी ऐसा टॉपिक है जो आप चाहते हैं जिस पे मैं वीडियो बनाऊं, तो आप ज़रूर शेयर करें कमेंट्स में, और इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें और आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अब मैं आपसे मिलूंगी मेरी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thanks for watching.